Finally Wind Breaker season two is confirm by Aniplex.
Yo, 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 arroba.
Wind breaker जो कि टीनेजर बॉयज का फेवरेट और शोनन एनिमे के जॉनरे का उभरता सितारा है, क्योंकि इस एनिमे ने अपने एक ही सीजन में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलैरिटी गेन की है और इसी वजह से इसे काफ़ी लोग हेट भी कर रहे हैं, क्योंकि वो इसे अपने फेवरेट एनिमे टोक्यो रिवेंजर के साथ कंपेयर करते हैं। I mean तुम क्या कर रहे हो यार, अगर तुम एक ट्रू एनिमे फैन हो तो तुम्हें आंसर पता है, Wind Breaker is better bro. So परसों ही wind breaker का सीजन वन एंड हुआ है और सभी लोग इसके सीजन टू के इंतजार में हैं। और इन्हीं सब में कुछ ऐसे यूट्यूबर हैं जो फेक न्यूज़ फैला रहे हैं कि wind breaker का सीजन टू किसी एक्स वाई डेट पर रिलीज होगा। मतलब तुम क्या कर रहे हो यार, थोड़े से व्यू के लिए ना करो। खैर बहुत बातें हो गई, अब फिर से हम टॉपिक पर आते हैं जो कि है wind breaker के सीजन टू के रिलीज डेट के बारे में। सो, हाँ, wind breaker का सीजन टू ऑफिशियली कंफर्म हो गया है बाय एनीप्लेक्स और इन्होंने इस टॉपिक पे एक टीजर भी लॉन्च किया है जो कि मैं तुम्हें दिखा नहीं सकता, नहीं तो यूट्यूब वाले मुझे कॉपीराइट का अवार्ड देंगे। खैर अगर तुम चाहो तो एनीप्लेक्स के ऑफिशियल चैनल पर जाकर तुम ये टीजर देख सकते हो। उन्होंने ये कंफर्म किया है कि एनिमे फिर से ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में कंटिन्यू होगी, बट उन्होंने किसी फिक्स डेट के बारे में बात नहीं की है। होपफुली ये एनिमे नेक्स्ट ईयर के जनवरी में कंटिन्यू हो, क्योंकि हमेशा ईयर के स्टार्टिंग में जापान काफी एनिमे लॉन्च करते हैं और जिस तरह wind breaker की हाइप बनी हुई है मुझे नहीं लगता वो इसे ज्यादा देर तक होल्ड करेंगे। सो होपफुली ये वीडियो तुम्हारे लिए इन्फॉर्मेटिव होगी और अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सायोनारा यो।